ये मोहम्मद अनवर हैं पंचायत Malwana के सबसे गरीब शख्स माने जाते हैं।
तो गो ये क्रैक पत यो आज पगह रात गो पगह गो मुयुल यह हसा गई सारी हन पेथ पत्थर। गरीब शख्स शुर छम लकट लकट तो यमन बह घरकन यमन कुस पालन तो पान गژھکھ वोन मजूरी यम बह घरकन यमन पालनस।
पास कोई ना एग्रीकल्चर का आया, नो हार्टिकल्चर का आया और न कोई किसी डिपार्टमेंट का कोई आदमी यहाँ नहीं आया कि पता करने के लिए कि नुकसान क्या क्या हुआ। आज तक जितने भी हंगामी हालात हुए ज़लज़लों की वजह से, बारिशों की वजह से, जितने भी यहाँ पे तूफ़ान आए, लोगों के नुकसान गए, खाली कागज़ों में ही वो महदूद हैं, न कि किसी को मदद की गई।
गुज़श्ता कई दिनों से जहां जम्मू कश्मीर में मूसलाधार बारिशें रुकने का नाम नहीं ले रही हैं और मूसलाधार बारिशों की वजह से जम्मू कश्मीर में कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो हर किसी ज़िला में जो है नुकसानात देखने को मिले। तो इसी सिलसिले में अगर ज़िला डोडा के इलाका Malwana की बात की जाए, गुंदना की बात की जाए तो ब्लाक गुंदना के कई गाँवों में जैसे Malwana, शादीवन, छरोत, ब्रेसवना, खनकूट, मोहल्ला, गढ़तर, शियाल और आबली मासरी, इन सभी इलाकों का इलाकों की ज़िक्र अगर की जाए तो इसी जानिब जो मगरिब की तरफ बात की जाए टांटना, शेखपुरा, गुंदना, Malwana west, लुडना, गानियती वगैरह वगैरह जो भी सब गांव ब्लाक गुन्ना में आते हैं तो हर गांव से हमें ये इतला मौसूल हुई कि हर गांव में जो है नुकसानात कमोबेश देखने को मिले। लेकिन इसी सिलसिले में अभी हम मौजूद हैं इलाका Malwana में। तो हम आपको बताते चलें जहां बारिशों ने अपना काम तो किया था तो सभी लोग उस वक़्त अफरा तफरी में जो है मुलव्विस पाए गए। तो इसी सिलसिले में यहाँ Malwana में यहाँ के एक मोहम्मद अनवर नामी एक रिहायशी हैं, Malwana में रहते हैं, तो जो कि हमारे सामने अभी मौजूद हैं। तो इनका मकान जो है, इनके मकान की एक वाल जो है ये गिर चुकी है और बताया ये जाता है, इनका ये कहना है कि ये आज सुबह दो दिन से जो बारिशें हो रही थी उनकी वजह से काफ़ी जो है इसमें दरारें आई थी और सुबह जब ज़लज़ल ज़लज़लों के झटके आए तो उस वक्त जो है ये दीवार इनकी गिर गई है। मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूँगा कि ये दीवार जो है आपको दिखाने की कोशिश करें और मैं आपको इसके साथ साथ बताता चलूँ कि ये मकान जो है ये ज़ेर तामीर था। ये प्रधानमंत्री आवास प्लस के तहत जो है ये मकान बनाया था मोहम्मद अनवर ने। तो इसी सिलसिले में बनाते बनाते ही ज़ेर तामीर में ही इसकी ये दीवार जो है गिर चुकी है। तो इसी सिलसिले में हमारे सामने अभी मौजूद हैं सरपंच Malwana east हबीब मल्ला। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी पंचायत में कहाँ कहाँ पर कौन कौन से नुकसानात हुए। जी, सबसे पहले आपका इस्तकबाल है।
शुक्रिया आपके चैनल का।
सरपंच साहब, क्या कहना चाहेंगे आप, जहां मुसलसल बारिशों की वजह से पूरे जम्मू कश्मीर में नुकसानात देखने को मिले, वही आपकी पंचायत में कितना नुकसान हुआ?
सबसे पहले मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इस टाइम हमारी इस पंचायत का रुख किया और हमसे जानने की कोशिश की। मेरी पंचायत में अभी तीन चार जगह से मुझे मैसेज आए कि भाई किसी का मकान गिर गया है, किसी की दीवार निकल गई है, किसी का वो ज़मीन का नुकसान हुआ है। लिहाजा मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, एडमिनिस्ट्रेशन से कहना पड़ता है कि हमें एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ से ही मैसेज देनी चाहिए थी, भाई डिपार्टमेंटों को भेजना चाहिए था। हमारे पास कोई ना एग्रीकल्चर का आया, ना हार्टिकल्चर का आया और ना कोई किसी डिपार्टमेंट का कोई आदमी यहाँ नहीं आया कि पता करने के लिए कि नुकसान क्या क्या हुआ है। यहाँ पेड़ पौधों का नुकसान भी हुआ, फसल का नुकसान भी हुआ, बाकी जो पानी की पाइप पाइप लाइनें हमारी थी वो भी डैमेज होगी। पीने के लिए पानी लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। उसके साथ साथ ही <clears throat> ये जो घर है यहाँ पे, जिस घर में हम अभी कैमरा कैमरे में आप देख देख सकते हो, ये जो बंदा है बिल्कुल गरीब और निहायत गरीब, हमारी पंचायत में सबसे ज़्यादा गरीब है। इसको पीएमएवाई के तहत मकान मिला था और अभी ये वो काम ही कर रहा था जिससे बारिशों की वजह और ज़लज़ले की वजह से ये मकान पूरा तहस नहस हो गया, इसकी दीवार पिछली साइड बिल्कुल तहस नहस होगी। लिहाजा हम एडमिनिस्ट्रेशन से यही गुजारिश करते हैं, यहाँ पे जल्द अज जल्द टीम भेजी जाए और बाकी डिपार्टमेंटों को भी इतला दिया जाए कि आप जाओ जी, हर डिपार्टमेंट अपने अपने हिसाब से वो तखमीना लगा सकते हैं कि नुकसान कितना हुआ है।
सरपंच महकमा दही व तरक्की या फिर पंचायती राज के तहत क्या ये मुमकिन हो सकता है कि इनको आप किसी तरीके से मदद कर सकते हैं?
देखो, <clears throat> गरीब तो है, हम भी कहते हैं कि खाली अनवर गरीब नहीं है, यहाँ काफ़ी लोग इससे ज़्यादा भी गरीब हैं, मगर इसको दो साल पहले कबल इसकी बीवी गुजर गई थी। अब इसकी बच्चियाँ जो हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ हैं, ये कहीं मज़दूरी जाने के काबिल नहीं है और ये उन्हीं बच्चियों की पहरादारी कर रहा है। लड़का एक है, बच्चे लड़कियाँ दो हैं, लिहाजा ये कहीं मज़दूरी जाने के काबिल नहीं है, इसलिए हम इसको गरीब कहलाते हैं, इस बेस पे गरीब कहलाते हैं।
जो आपकी पंचायत में नुकसानात देखने को मिले, क्या आपने उसके मुतालिक ज़िला इंतज़ामिया को इन्फॉर्म किया या किसी कंसर्न ऑफिसर को मुतल्ला किया, या फिर वहाँ से आपको किसी ने कॉल की कि आपका जो नुकसान हुआ है पंचायत में कहाँ कहाँ पे कौन कौन से नुकसानात हुए?
देखो, कॉल तो किसी ने नहीं की, हमने इधर से ही की, ताकि अभी तक तो मुझे न एग्रीकल्चर वालों ने कोई फ़ोन किया, ना हार्टिकल्चर वालों ने फ़ोन किया, ना रेलवे डिपार्टमेंट को। मैंने तहसीलदार साहब को इधर से ही फ़ोन किया, उसने बोला मैं कल पटवारी को भेजता हूँ ताकि वो जगह जगह का मुआयना करे।
सरपंच साहब, आज से पहले भी कई ज़लज़लों के झटकों की वजह से नुकसानात हुए हैं या फिर बारिशों की वजह से नुकसानात हुए हैं आपकी पंचायत में, तो क्या कभी ज़िला इंतज़ामिया ने आ, उनको किसी शख्स की मदद की भी गई या फिर सिर्फ उनको जो है यकीन दहानी दिलाई जाती है कि आपकी मदद की जाएगी?
ये तो आज तक हमने खाली सुना और देखा कुछ नहीं। जितने भी आज तक जितने भी हंगामी हालात हुए, ज़लज़लों की वजह से, बारिशों की वजह से जितने भी यहाँ पे तूफ़ान आए, लोगों के नुकसान गए, खाली कागज़ों में ही वो महदूद हैं, न कि किसी को मदद की गई, न किसी को मदद आज तक मिली और न हमें उम्मीद है कि आने वाले दौर के लिए भी मिलेगी। ये हमें खाली अपना वक्त ज़ाया करना है। इसलिए मैं एडमिनिस्ट्रेशन से यही गुजारिश करता हूँ कि भाई जिसको नुकसान हुआ, जिसका नुकसान है, उसको कम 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 से कम खुदारा कुछ न कुछ मुआवजा मिलना चाहिए। आज तक तो हमें ये पिछले जो ज़लज़ला हुआ वहाँ से और आज तक हमें किसी ने नहीं पूछा कि भाई इसमें ज़्यादा नुकसान किसका हुआ और कम किसका हुआ, ताकि हम यहाँ के प्रेजेंटेटिव हैं, हमें पता है भाई नुकसान किसको ज़्यादा है। लिहाजा हमारे, हमें किसी डिपार्टमेंट ने आज तक नहीं पूछा कि भाई नुकसान किसको ज़्यादा है और किसको कम हुआ। नहीं, जो दो तीन दिन पहले बारिशें हुई, हमारे कुछ लोग रात को 12 बजे तक नाले के पार ही रहा। जो हमारा गुलना इलाका आता है, गुलना में एक पुल है जो आज से पहले 20 साल ब्लॉक वालों ने बनाया था और वो टूटा हुआ गिरा पड़ा है। जब परसों बारिशें आई, बच्चे छोटे छोटे बच्चे, औरतें, ताकि उनकी ज़मीन उस साइड लगती है, जब फ्लड आ गया वो पूरी रात को दरिया के पार ही रह गए और वार घर आ नहीं सके। लिहाजा हमने कितनी बार डिपार्टमेंट से भी रिक्वेस्ट की, ब्लॉक वालों से भी, डी साहब के पास भी गए। लिहाजा उस पुल के बारे में हम मेहरबानी मेहरबानी करके कहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन से मेहरबानी करके कहते हैं डिप्टी कमिश्नर साहिब से कि किसी भी सूरत में, हंगामी हालात में वो पुल के लिए हमें कुछ न कुछ किसी न किसी फंड से रिलीज़ हो जाए ताकि हम लोगों को आने जाने के लिए रास्ता बना सकें।
ये मोहम्मद अनवर हैं पंचायत Malwana के सबसे गरीब शख्स माने जाते हैं तो इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। जी आ, क्या नाम तुहुंद?
अनवर लोन।
क्या मसला गो तुहंदिस मकानस यह कर गो यह हादसा?
यत हज़ आव आव आब तान तो गो यह क्रैक पत यह आज पगह रात गो पगह गो मुयुल यह हसा गई सारी हन पेठ पत्थर। अत नसा कह सूरत अत कड़नस वुनकस
यह कर बनायो तुह मकान?
यह हज़ बनाया युहुस बनाया मे।
तुह तुह आवा कांह ये मतलब वुचने कांह ये नज़र दिन तुहंदिस मकानस तुह वोनवा कंसि?
सरपंच अख आव बेٚیہِ आव नہٕ کانٛہہ تہِ یَتھ ییٚتِس نہٕ।
बेٚयि आव नंबरदार नंबरदार।
बेٚیہِ आव लम्बरदार। यह आव योत वुचनہِ अमिस कराव मे यो फोन फोनस पेठ अहन सा यह वोस प्राम नगर आज आव अति पेठ तہٕ वुचनस कٔرٕس नظर तہٕ।
यह ओसा नोवुے मकान बनायो तुह पी एम ए वाई तहत नोव।
आ यह ओस नोवुے नोवुے मकान बनायो यह।
तो क्या अपील छो तुम करान ज़िला इंतज़ामियाहस डी सी डोडाहस क्या अपील छो तुम करान?
अत हज़ छुस बह करان अपील यित करें यह हसा यत यिन कांहा सा मुलाजिम मौकस यतनस मौकह करें अहन सा यह तہٕ बह छुस गरीब शख्स शुरۍ چھِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ تہٕ یِمن بہٕ چھُس گرِکٮ۪ن یِمن کُس پالن تہٕ پانہٕ گژھان کُن موٚزوٗرۍ یِم بہٕ چھُس گرِکٮ۪ن یِمنٕے پالنس یِمنٕے پہرٕ کران شُرٮ۪نٕے۔ बाकी हज़ छुस नہٕ बह हेकान दूर कुन गٔژھِتھ نہ تہٕ لۄکٕٹۍ چھِم شُرۍ کوٗر چھَم بالینگ یِم ٲسۍ لایق بہٕ نسا چھُس ہٮ۪کان اورٕ دوٗرِس کُن کامہِ گٔژھِتھ۔
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे मोहम्मद अनवर। इनका जो मकान है, मकान की एक वाल जो है बैक साइड से बिल्कुल जो है गिर चुकी है। हमारे सामने अभी यहाँ के नंबरदार शादीलाल जी हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे। जी नंबरदार जी, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका।
शुक्रिया जनाब आपका। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि पहले नाला गोलना में बहुत लोगों को मुश्किल आती है, बहुत दरपेश है लोगों को, वो नाला से पारे रह जाते हैं सर। तो मैं डीसी साहब से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि उस नाले में कोई तमीर किया जाए पुल, ताकि लोगों को आने जाने के लिए। बाकी यहाँ आजकल बहुत नुकसान हुए हैं, बारिश ने बहुत सा नुकसान किया है, लोगों के मकान क्रैक हो गए हैं। तो कोई टीम भेज जाए जिससे कि जांच पड़ताल हो जाए कि ये दुरुस्त हो। शुक्रिया जनाब।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे नंबरदार Malwana के शादीलाल। तो इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि ज़िला इंतज़ामिया मोहम्मद अनवर के इस केस को संगीन ले ले और मुमकिन वक्त के अंदर इस पर कोई कार्रवाई अमल में लाई जाए। इसके साथ ही अपने मेज़बान Rahi Nawaz Lone को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हम सबका हामी व नासिर हो।